बाई सब ये वीडियो में आपको बताने वाला हूँ जो हमें आइडवान सर्वर के अंदर 10,000-20,000 डायमेंड मिल रहा है उसको कैसे हम अपनी परसनल आईडी में गिफ्ट कर सकते हैं ये क्वेशन दो तीन दिन से लोग कमेंट कर रहे हैं मैसेज करके पूछ रहे हैं कि यहा बीडियो को मैं देने वाला हूँ Google Play का रेडियम कोड और साथी साथ मेरे चैनल पे जितनी भी वीडियो जाती है हर एक वीडियो के लिए में देता हूँ तेन-तिन लोगों को Google Play का रेडियम कोड तो अगर आप चैनल पे पहली बार आयो हो यह नए हो तो आपको बता दूं क कमेंट के अंदर आपको लिंक मिल जाएगी हाव तो पाटिसिपेट की उस पे क्लिक करके देख लो क्या रूल है कैसे पाटिसिपेट करके आप देली बिल्कुल फ्री में मेरे चैनल के तुरू ले सकते हैं Google Play का रेडियम कोड तो चलो यहां पे हम बीना टाइम वेस्ट की वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे बहले यहां पर आपको बता दूँ यहां पर यह एडवांस सर्वर है यह एडवांस सर्वर के अंदर हमें तो बहुत जादा डामेंड मिलते हैं वो भी बिल्कुल फ्री में तो जैसे आप देख सकते हो बाइस आप कमेंड में प्रसों के दिन 1500 डायमेंड और इसके बाद वाले दिन पे लॉगन करूँंगा तो यहाँ पे 3000 और मिल जाएगा इसी के साथ में यहाँ पे LEVEL UP मिशन पे भी दिया गया है dark diamond तो यहाँ पे जैसे ही मेरा यहाँ पे हो जाएगा 20 level तो मुझे 2000 diamond मिल जाएगा और जैसे 25 level हो जाएगा तो यहाँ पे मुझे 5000 rank token मिल जाएगा और यहाँ पे जैसे मैं complete कर लूँगा 30 level तो भाई साब यहाँ पे मुझे 7000 डायमेंड बिलकुल फ्री में मिल जाएगा बस इतना ही नहीं यहाँ पे मिशन्स भी दी गए अलग-अलग आदा घंटा ओनलाइन रहोगे तो यहाँ पे आपको और डायमेंड मिलेंगे और उसी के बाद यहाँ पे आपको देख सकते हो 5 गेम ग्रिनेट हैवक मोड खेलना है जो कि एक नया मोड आया हुआ है वो गेम खेलोगे 5 गेम तो यहाँ पे 500, 1500 और आपको मिल जाएंगे और साथ-साथ में यहाँ पे टिपल वुल्फ मोड है जिसके अंदर आपको सिर्फ 5 गेम खेलना है मिशन दिया गया है आपको 5 मिनट ट्रेनिंग ग्राउंड के अंदर रहने है और आप लोगों को मिल जाएंगे यहाँ पे 500 डायमेंड और यहाँ पर 15 मिनट ट्रेनिंग ग्राउंड के अंदर और रहोगे तो 1000 डामेंड और मिल जाएगा अगर आप आदा घंटा रहते हो तो यहाँ पर आपको टोटल 1000 डामेंड और और साथ साथ में 10 कस्टम रूम कार्ड मतलब मेरे काल से दोनों मिलेगा या एक ही मिलेगा यह थोड़ा सा कन्फूजन है लेकिन यहाँ पर अभी हम आदा घंटा रहेंगे तो देख लेंगे दोनों मिलेगा या एक मिलेगा लेकिन भाई यहाँ पर आपको लाइन से देख लो भाई diamond ही diamond मिल रहे हैं यहाँ पे हमें 2 classic mode finish करने पे 300 फिर यहाँ पे 3 finish करेंगे हम rank match तो 500 और मिल जाएंगे और यहाँ पे 30 player kill करते हैं classic या ranked में तो यहाँ पे हमें 3000 diamond और मतलब आप अगर calculation करोगे तो यहाँ पे तो इतने ही diamond मिल रहे हैं हम किस तरीके से आप यह diamond को अपनी ID में gift कर सकते हो क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे जो पुराने player से उनको पता है कैसे यह करना है मतलब यहाँ पे जो यह diamond मिलता है यह transfer कैसे होता है या नहीं होता है उन लोगों को पूरा पता है लिकिन जो new player होते हैं उनको नहीं पता होता है कि यहाँ पे जो यह diamond है advance server का यह gift कहां से होता है पहली बात आपको बता दू जो advance server के अंदर आपको diamond मिल रहे है न यह आपको check करने के लिए दिया जाता है पहले आपको clear कर दू जो हमारा normal free fire game होता है और जो advance server game होता है अब दो अलग server है तो आप खुदी सोच लो अगर आप advance server से अगर gift करना चाहोगे अपने ID में तो अलग-अलग server है मतलब आप एक mobile से दूसरे mobile में आप भेजना चाहते हो तो यह possible नहीं हो पाएगा एक mobile समझ लो Indian server है और जो दूसरा mobile है वो advance server है और यहाँ पे कोई भी connection नहीं है जिससे आप दोनों ID को connect करके भेज सकते हो तो इसी तरीके से यहाँ पे अलग-अलग server होने के कारण यहाँ पे कोई भी आपको gift section नहीं देखने मिलता है जिसके कारण यह होता है यहाँ पे आप लोग जो diamond देख रहे हो ना इसको सिर्फ यहीं पे खतम कर सकते हो ना तो अपने advance server और और फ्रेंड को gift कर सकते हो ना तो आप यहाँ पे अपनी personal ID में gift कर सकते हो तो जो new players होते हैं उनको यहाँ पे problem होती है उनको यह confusion होता है कि यहाँ पे gift काँ से किया जाए इतने सारे diamond मिल रहे है और यहाँ पे बाज साब इतने सारे diamond देखके सबका दिमाग घुम जाता है तो यहाँ पे first time मैंने खुद देखा था ना तो मेरे दिमाग में यही आया था यार क्या यह इतने सारे diamond हम अपने ID में transfer कर सकते हैं कि नहीं तो बात में मुझे पता चला कि यहाँ पे तो कुछ option ही नहीं होता है और यहाँ पे यह दोनों अलग server होता है वो time मैंने नया नया start किया तो तो यहाँ पे आप लोग का भी जो confusion है कुछ इसी तरीके से जो start पे मुझे हुआ करता है तो यहाँ पे उमिद करता हूँ आपका जो यह doubt है यह clear हो गया है कि advance server का diamond है वो सिर्फ आप spend कर सकते हो advance server के अंदर और इसको gift कहीं पे भी नहीं कर सकते हो even आप advance server players को भी नहीं कर सकते हो तो उमिद करता हूँ आपका यह जो doubt है वो clear हो गया है लेकिन अभी आपका यह भी doubt है कि इतने सारे diamond देरा है यह हम कहां use करें तो भाई यहाँ पे हमें अंदर बहुत सारे चीज़े दी गई है जा कि store में देखोगे तो आपको बहुत सारे समाने सब कुछ आप open कर सकते हो तो भी open करने के बाद आपके पास diamond बच जाएंगे पहली बाद तो custom देख लो भाई एक-एक diamond का एक-एक custom है अगर मैं यहाँ पे ले ले लिता हूँ यहाँ पे देख सकते हो भाई निन्यान बेट custom कितने diamond में निन्यान बेट diamond में तो भाई बहुत सस्ता है और वैसे भी यह waste होता है हर टाइम advance server आता है और हर टाइम यहाँ पे 10,000 diamond 20,000 diamond waste हो जाता है कुछ मतलब नहीं बनता है मेरी ID में तो यहाँ पे बस आता है देख लो कैसे आपको install करना है और कैसे आप use कर सकते हो advance server तो उमिद करता हूँ आपका जो doubt है वो पूरा clear हो गया होगा कि यह diamond आपको सिर्फ और सिर्फ advance server के यह अंदर spend करना है इसको ना तो gift कर सकते हो ना तो भाई सब कहीं पे भी transfer कर सकते हो तो उमिद करता हूँ यहाँ पे अगर आपका यह doubt है clear हो गया है तो वीडियो को like और चैनल पे पहली बारा तो चैनल को subscribe कर देना क्योंकि free fire की जो भी news update या problem solution रहता हूँ वो सब आपको सबसे पहले आपको मैं पता देता हूँ वो भी in detail में तो चैनल को subscribe कर के जाना और यह वीडियो को अपने facebook आप पे शेर भी कर देना तो मिलते हम next वीडियो में जब तक के लिए आप अपने family का ख्याल रखे थे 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 जाँ अपने चाहे ते बाप